हेलो स्टूडेंट्स, आपका मेरे चैनल स्मार्ट स्टडी में स्वागत है। स्टूडेंट्स, आज हम class 6 science chapter 9 सजीव एवं उनका परिवेश का अध्ययन करेंगे। आज हम इसे समझने की कोशिश करते हैं। तो आइए चैप्टर शुरू करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आइए देखते हैं चैप्टर पहेली और बूझो छुट्टियों में अनेक रोमांचक स्थानों पर सैर करें। आप भी कहीं ना कहीं छुट्टियों में घूमने जाते होंगे। ऐसी ही एक यात्रा पर वे ऋषिकेश में गंगा नदी देखने गए। उन्होंने हिमालय की हिमाचली पर्वत श्रृंखला में कुछ पर्वतों को पर्वतारोहण किया, जहां बहुत अधिक ठंड थी। इन पर्वतों पर जो उन्होंने ओक, चीड़, देवदार जैसे अनेक वृक्ष देखे, जो उनके मैदानी क्षेत्रों में वृक्षों से बहुत अधिक भिन्न थे। मतलब उन्होंने जहाँ जो वृक्ष देखे पहाड़ों पर, वो अन्य जो वृक्ष वो देखते थे उनसे बहुत अलग थे। और एक और अभियान में उन्होंने राजस्थान की यात्रा की। वहाँ उन्होंने ऊंट पर उष्ण मरुस्थल पर भी घूमे। तो देखो यहाँ पे क्या बताया, सजीव एवं उनका परिवेश, मतलब अलग अलग तरह के सजीव आपको दिखाई देंगे जो अलग अलग एनवायरनमेंट में रहते हैं। यहाँ से उन्होंने नागफनी के अनेक प्रकार के पौधे भी एकत्रित किए। अंत में वे पुरी गए और उन्होंने समुद्र तट की सैर की और वहाँ केजुराइना के वृक्ष की कतार देखी। इन स्थानों पर भ्रमण के रोमांचक उल्लासपूर्ण क्षणों का स्मरण करते हुए उन्हें अचानक विचार आया कि ये सभी एक दूसरे से पूरी तरह भिन्न हैं। कुछ बहुत ठंडे थे और कुछ बहुत उष्ण और शुष्क थे, कुछ आर्द्र थे, परंतु उन सभी स्थानों पर अनेक प्रकार के बहुत सारे जीव या सजीव वस्तुएं थी। मतलब देखो वो बहुत ठंडी जगह में भी गए, गर्म जगह में गए, मरुस्थल में गए, पानी वाली जगह पर गए। उन्होंने देखा कि हर जगह कोई ना कोई जीव है, लेकिन एक दूसरे से भिन्न है, लेकिन ये सब चीज़ें क्या थी, सजीव थी। उन्होंने यह जानने की कोशिश की कि क्या पृथ्वी पर कोई ऐसा भी स्थान है जहाँ कोई जीव नहीं पाया जाता। बूझो ने अपने घर के आसपास के स्थानों पर ध्यान दिया, घर के अंदर अलमारी और दरवाजों में देखा। उसने सोचा कि इनमें से कोई सजीव, इनमें कोई सजीव नहीं है, परंतु एक छोटी सी मकड़ी नजर आई। घर के बाहर भी ऐसे स्थान बारे में सोचा जहां किसी भी प्रकार का कोई जीव न पाया जाए। पहेली ने दूर दूर के स्थानों के विषय में पढ़ा, सोचना प्रारंभ किया। उन्हें पता चला कि लोगों ने तो ज्वालामुखी के मुख से भी सूक्ष्म जीवों को खोज निकाला है। मतलब ये कह रहे हैं कि कहीं पे भी, मतलब पूरी धरती पर ऐसी कोई भी जगह नहीं जहाँ पे सजीव ना हो। यहाँ तक कि ज्वालामुखी का मुख जो इतना गर्म होता है वहाँ पे भी सूक्ष्म जीव प्रेजेंट है। आगे देखो क्या कहा गया, सजीव एवं उनका परिवेश। पहेली और बूझो के मस्तिष्क में एक विचार आया कि जिन स्थानों पर उन्होंने सैर की है वहाँ वहाँ किस प्रकार के जीव पाए जाते हैं। मरुस्थल में ऊंट थे, पर्वत पर बकरी, याक थे, पुरी के समुद्र तट पर केकड़े व अन्य प्रकार की मछलियाँ थी जिन्होंने मछुआरे जिन्हें मछुआरे पकड़ रहे थे। साथ ही चींटियाँ जैसे अनेक प्रकार के जीव इन स्थानों पर उपस्थित थे। इन क्षेत्रों में पाए जाने वाले विभिन्न प्रकार के पौधे अन्य क्षेत्रों पौधों की प्रजातियों से भिन्न थे। इन विभिन्न क्षेत्रों में परिवेश कैसा था, मतलब वो कैसे रह रहे थे, क्या उनका परिवेश भी एक समान था, जैसे वो रह रहे हैं सबका जो परिवेश है, जो उनका आवास है वो एक जैसा था। तो इसके बारे में बूझो और पहेली को मतलब जानने की इच्छा हुई। तो क्रिया देखते हैं, क्रियाकलाप नंबर वन।
आइए एक वन से प्रारंभ करते हैं। यहाँ पर पाए जाने वाले सभी पौधे, जंतुओं, विषयों के बारे में सोचिए। एक जंगल में पाए जाने वाले जंतुओं, पौधों तथा वस्तुओं को 9.1 के कॉलम में लिखिए और दूसरे क्षेत्र में पाए जाने वाली वस्तुएं, जंतुओं और पौधों को हमें क्या लिखना है, सेकंड सारणी में लिखना है। देखो क्या कहा गया है कि अगर आप जो मरुस्थल में गए, रेगिस्तान में गए, वहाँ पे कौन से पौधे मिले, कौन से जानवर मिले, पर्वत में गए वहाँ पे कौन से पौधे मिले, कौन से जानवर मिले, इस तरह से आपको उनको अलग अलग करके लिखना है। उसके बाद आप सोचिए थोड़ा सा इसका कि कहाँ पे कौन सा जानवर या पौधा मिल सकता है। इस अध्याय में दिए गए उदाहरणों को इकट्ठा करके 9.1 को भर सकते हैं। आपको जो भी उदाहरण दिए गए हैं पीछे उनको ही इकट्ठा करके आपको लिखना है। अपने माता पिता या आप अध्यापक की सहायता भी ले सकते हैं और अपनी तालिका को क्या करना है, आपको कंप्लीट करना है। इसमें आप पुस्तकालय की भी मदद ले सकते हैं, अलग अलग पुस्तकें होंगी पुस्तकालय में, वहाँ से भी आप मदद ले सकते हैं। इन सारणी में अधिक से अधिक छोटी बड़ी वस्तुओं को सम्मिलित कीजिए, जो भी आपने देखी है या जो भी वस्तुएं वहाँ पर मिलती हैं। वे शायद जीवित जंतु पौधे न हो संभवतः ये पौधे के भाग जैसे सूखी पत्तियां, जंतु के अवशेष, हड्डियां भी हो सकती है। अतः विभिन्न प्रकार की मिट्टी, रोड़े भी मिल सकते हैं, पत्थर रोड़े मतलब पत्थर भी हो सकते हैं। अध्याय पाँच में हम इसकी चर्चा कर चुके हैं कि समुद्री जल के में लवण घुले होते हैं, इस प्रकार कुछ अन्य वस्तुएं भी हो सकती हैं। मतलब जो भी वस्तुएं आपको सिर्फ सजीव ज़रूरी नहीं है, इसके अलावा अगर और कुछ वस्तुएं मिलती हैं पर्वत पर, रेगिस्तान में, तो आप वो भी यहाँ पर लिख सकते हैं नाइन पॉइंट वन की सारणी में। जैसे हम अध्याय को पूरा करेंगे 9.1 में कुछ और उदाहरण भी शामिल कर लेंगे। तो आइए अब इसे और समझते हैं, आवास तथा अनुकूलन। देखिए आवास क्या होता है, जहाँ पे भी कोई जीव रहता है तो वो उसका आवास होता है। पहले हम रफली समझते हैं कि आवास किसे कहते हैं। जहाँ पे भी, जैसे कि आप अपने घर में रहते हो तो वो क्या हो जाएगा, आपका आवास हो जाएगा। और अनुकूलन, हर जो भी जीव है अपने आसपास के वातावरण के अकॉर्डिंग अपने आप में चेंजेस करता है कि वो वहाँ पर रह सके, तो उसे हम अनुकूलन कहते हैं। उसे क्या कहा जाता है, अनुकूलन। तो यहाँ पर सारणी 9.1 दी गई है, इसे आपको फिल करना है कि पर्वत क्षेत्र में कैसे जीव मिले आपको, वन में, मरुस्थल में, समुद्र में या अन्य कोई स्थान पे। तो अब हम देखते हैं आवास एवं अनुकूलन। तो देखिए यहाँ पे समझते हैं कि सबसे पहले हम समझते हैं कि देखो आवास और अनुकूलन क्या है कि इन क्षेत्रों में किस प्रकार का परिवेश है। समुद्र में जंतु, देखो यहाँ पे समझो क्या कहा जा रहा है कि हर अगर कॉलम में आप देखेंगे, जब वो कॉलम फिल करेंगे सारणी, तो अलग-अलग जीव मिलेंगे आपको। अगर हम पानी की बात करेंगे तो वहाँ पे मछलियाँ मिलेंगी, वहाँ पे आपको ऊँट नहीं मिलेगा, है ना। तो अलग-अलग क्षेत्रों में क्या होता है, अलग-अलग प्रकार के जीव होते हैं। इन दोनों क्षेत्रों में किस प्रकार का परिवेश होता है यहाँ पे ये समझेंगे। समुद्र में जंतु और पौधे लवणीय जल में रहते हैं तथा शोषण के लिए जल में विलेय ऑक्सीजन का उपयोग करते हैं। तो देखो जो समुद्र में जीव रहते हैं वो क्या, एक तो पानी में रहते हैं, लवणीय जल मतलब कि खारा जल, खारे जल में रहते हैं। इसके अलावा वो ऑक्सीजन के लिए जो खारा पानी है, पानी के अंदर ऑक्सीजन मिली होती है, एच टू ओ इसका फॉर्मूला होता है, पानी के अंदर ऑक्सीजन मिली होती है, ओ क्या है, ऑक्सीजन, तो वो घुली हुई ऑक्सीजन का ही यूज़ करते हैं। जैसे कि मछलियाँ हैं वो घुली हुई ऑक्सीजन का ही यूज़ करती हैं। मरुस्थल में जल बहुत कम उपलब्ध होता है, मरुस्थल में दिन बहुत गर्म और रात बहुत ठंडा होता है।
मरुस्थल में पाए जाने वाले पौधे और जंतु भूमि पर रहते हैं और श्वसन के लिए आसपास की वायु का प्रयोग करते हैं। मतलब एक तो देखो यहाँ पे गर्मी बहुत होती है, मतलब पानी क्या होता है बहुत कम होता है, दिन में गर्मी और रात को यहाँ पर ठंड होती है। इसके अलावा क्योंकि यहाँ पे क्या है गर्मी बहुत ज़्यादा है और पानी कम है, तो जो सजीव होते हैं जैसे कि ऊँट आसपास की जैसे वायु से ही क्या करते हैं श्वसन प्रक्रिया करते हैं। देखो दोनों की श्वसन प्रक्रिया में फ़र्क आ गया, वो जल में घुली ऑक्सीजन ले रहे थे समुद्री जीव, और जो ऊँट या ये सब क्या है आसपास की वायुमंडल से ही वायु लेते हैं। समुद्र तथा मरुस्थल भिन्न प्रकार के परिवेश है। देखो ये पूरी तरह से क्या है एक दूसरे से भिन्न प्रकार के परिवेश है और हम इन दोनों क्षेत्रों में भिन्न प्रकार के परिवेश और पौधे और जंतु भी देख सकते हैं। क्या ऐसा नहीं है कि आइए भिन्न भिन्न प्रकार के परिवेश मरुस्थल तथा समुद्र के दो दो जंतुएं ऊँट मछली का प्रेक्षण करते हैं। आइए हम देखते हैं कि ऊँट किस प्रकार का जीव है और मछली किस प्रकार का जीव है, इसके बारे में हम जानने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले देखो क्या कहा गया है यहाँ पर कि उनकी संरचना मरुस्थलीय परिस्थितियों में रहने योग्य बनाती है। अगर ऊँट की बात करते हैं तो ऊँट का जो शरीर होता है वो उसे मरुस्थल में रहने योग्य बनाता है। ऊँट के पैर, ये बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा, देखो ऊँट के पैर लंबे होते हैं जिससे कि उसके शरीर रेत की गर्मी से दूर रहता है। देखो यही अनुकूलन होता है कि जहाँ पे जो जीव रह रहा है वो उसके अकॉर्डिंग वहाँ पे रह सके, उसके जीव के शरीर में ऐसे चेंजेस आ जाते हैं। जैसे कि ऊँट के पैर बहुत लंबे होते हैं और जो क्या करता है रेत की गर्मी से उसे बचाता है। उसमें मूत्रोत्सर्जन की मात्रा बहुत कम होती है, यूरिन जो पास करता है वो बहुत कम मात्रा में पास करता है, जिससे कि क्या होगा उसे उसके शरीर में पानी की कमी नहीं होगी। मल शुष्क होता है, इन्हें पसीना या स्वेद भी नहीं आता है। अगर पसीना आएगा तो देखो पानी की कमी हो जाएगी, क्योंकि देखो बाहर से पानी उनको कम मिल पा रहा है तो उनको उनकी बॉडी में जो पानी है वो भी रिलीज कम हो, बाहर कम निकले। क्योंकि शरीर से जल का ह्रास बहुत कम होता है, इसीलिए जल के बिना भी वे अनेक दिन तक रह सकते हैं। देखो ये इसका हो गया, हमने ऊंट के बारे में पढ़ा। मेन देखो वहाँ पे मरुस्थलीय स्थानों पर पानी कम है, जब पानी कम है तो जो शरीर के अंदर पानी है उसे वो कम से कम निकालते हैं। अब हम आगे देखते हैं, देखो आइए अब मछलियों के बारे में देखते हैं। अभी हमने ऊँट के बारे में देखा, अब हम मछलियों के बारे में देखते हैं। देखो परंतु अधिक किस्म की मछलियों में क्या आकृति समान, अब अलग अलग आप मछलियाँ देखेंगे तो उनकी आकृति लगभग समान होती है। इस तरह की मछलियों की आकृति होती है ना। देखो इन सभी का शरीर धारा रेखीय होता है। तो इस तरह का जब शरीर होता है उसे हम क्या कहते हैं, एक धारा रेखीय शरीर कहते हैं, जो पानी को चीर कर आगे की तरफ बढ़ने में इनको मदद करता है, जिसकी चर्चा आप आठ अध्याय में कर चुके हैं। यह आकृति जल के अंदर विचरण करने में सहायता करती है, मतलब जल, जल में से उनको आगे बढ़ना है ना, तो ये धारा रेखी मतलब एक रेखा के समान इनकी शेप होती है जो इनको आगे बढ़ने में मदद करती है। मछलियों का शरीर चिकने शल्क से ढका रहता है। यहाँ पे क्या होता है, चिकने शल्क होते हैं जिससे मछलियों का शरीर ढका रहता है। ये शल्क मछली को सुरक्षा तो प्रदान करते ही हैं, साथ ही उन्हें जल में सुगम गति भी के लिए भी आवश्यक है। मतलब एक तो सुरक्षा प्रदान करते हैं, उनको बचाते हैं, साथ में ही क्या करते हैं, उनको सुगम, उनको जल में गति उनको प्रदान करते हैं।
साथ ही क्या करते हैं, उनके शरीर को मतलब पानी में गति भी प्रदान करती है। अब देखो मछली की जो पंख और पूंछ चपटी होती हैं जो जल के अंदर दिशा परिवर्तन में संतुलन बनाए रखने में सहायता करती है। जो मछली की, हम कहेंगे मछली के पंख है, जो इस तरह के पंख है और जो पूंछ है वो क्या होती है, चपटी होती है, जो उनको मुड़ने में, उनकी दिशा परिवर्तन करने में उनकी हेल्प करती है। मछली में गिल या क्लोम होते हैं जो जल में सांस लेने में सहायता करते हैं। देखो मछली तो पानी में रहती है ना, तो पानी में वो श्वसन किस तरह से करती है, उनके अंदर गिल्स पाए जाते हैं, क्लोम पाए जाते हैं, जो क्या करते हैं उस घुली हुई ऑक्सीजन को वो लेते हैं और सांस लेने की प्रक्रिया में हेल्प करते हैं। अब हम देखते हैं मछली की संरचनाएं उसे जल में रहने में सहायता करती है और ऊंट की संरचनाएं उसे मरुस्थल में रहने में सहायता करती है। हमने पृथ्वी पर पाए जाने वाले असंख्य प्रकार के जंतुओं में से केवल दो ही उदाहरण देखे। अभी तक हमने क्या देखा है, सिर्फ ऊंट देखा है और मछली देखा है, कि तो दोनों बिल्कुल एक दूसरे से भिन्न हैं। हम देखें कि सजीवों की इन सभी किस्मों में कुछ ऐसी विशिष्ट संरचनाएं होती है जो उन्हें अपने परिवेश में रहने योग्य बनाती है, जिसमें वे प्राय पाए जाते हैं। जिन विशिष्ट संरचनाओं का स्वभाव की उपस्थिति किसी पौधे या जंतुओं को उनके परिवेश में रहने योग्य बनाती है उसे अनुकूलन कहते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट, हर बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बेटा, कि ऐसी अवस्थाएं, ऐसी संरचनाएं या स्वभाव जिसकी वजह से जो पौधे और जंतु है अपने आस, अपने परिवेश में या अपने आवास में रह सके या रहने योग्य बनाती है उसे अनुकूलन कहते हैं। किसी सजीव का वह परिवेश जिसमें वह रहता है उसे आवास कहते हैं। देखो ये दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, डिफरेंस पूछ लेते हैं या अलग-अलग डेफिनेशन पूछ लेते हैं तो बहुत इंपॉर्टेंट है। अपने भोजन, वायु, शरण, स्थल तथा अन्य आवश्यकताओं के लिए जीव आवास पर निर्भर रहता है। मतलब वो किस तरह का भोजन करना है उसे, उसलिए उसे एनवायरनमेंट में रहना होगा। आवास का अर्थ वास स्थान अथवा किसी प्रकार के पौधे और जंतु एक ही आवास में संयुक्त रूप से रह सकते हैं। मतलब कि एक ही जगह पर एक, अगर हम किसी भी जंगल या कहीं की एक पार्क की भी बात करते हैं तो क्या हो जाएगा, वहाँ पे सभी जीव रहते हैं, मिलकर रहते हैं। एक ऐसा नहीं कि अगर ऊँट, अगर रेगिस्तान की बात करें तो सिर्फ रेगिस्तान में ऊँट ही होगा, ऐसा नहीं है ना, वहाँ पे कैक्टस के पौधे भी हो सकते हैं और अलग अलग जीव भी हो सकते हैं, स्नेक्स भी हो सकते हैं ना। तो एक ही स्थान पर क्या होते हैं, अलग अलग जीव जो उस एनवायरनमेंट में रह सके वहाँ पर रहते हैं। स्थल पर पाइए, देखो बहुत इंपॉर्टेंट पैराग्राफ है, स्थल पर पाए जाने वाले सभी जीवों को हम क्या कहते हैं, स्थलीय आवास। स्थल पर पाए जाने वाले पौधे और जंतुओं के आवास को हम स्थलीय आवास कहते हैं, जैसे कि वन, घास के मैदान, मरुस्थल, तटीय, पर्वतीय क्षेत्र स्थलीय आवास के कुछ उदाहरण हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा कि देखो स्थल में रहने, स्थल में जो भी पाए जाने वाले जीवों के पौधे और जंतुओं के आवास को हम क्या कहते हैं, स्थलीय आवास कहते हैं। इसी तरह जलाशय, दलदल, झील, नदियों और समुद्र में पाए जाने वाले जंतुओं, पाए जाने वाले पौधे और जंतुओं के आवास को हम जलीय आवास कहते हैं। तो देखो एक हमने देखा स्थलीय आवास, स्थल जहाँ पे है वहाँ पे जो भी जीव रहते हैं उनके लिए वो स्थलीय आवास जल में रहने वाले जितने भी जीव है वो उनका क्या हो जाएगा? जलीय आवास। विश्व के विभिन्न भागों में पाए जाने वाले वनों, घास के मैदानों, मरुस्थलीय, तटीय, पर्वतीय क्षेत्रों में विषमताएं होती हैं, मतलब अलग अलग होते हैं सब वन क्षेत्र। अगर हम पहाड़ देखें तो सब क्या होते हैं? अलग अलग होते हैं। सभी जलीय आवासों के लिए भी ये सत्य है। अब कहीं पे मीठा पानी होगा, कहीं पे खारा पानी होगा किसी नदी में ना, तो इसी तरह जो जल है वो भी क्या है, जलीय आवास भी अलग अलग हो सकते हैं। किसी आवास में पाए जाने वाले सभी जीव जैसे कि पौधे और जंतु उसके जैव घटक कहलाते हैं। तो देखो आवास कब बनता है, अगर हम आवास की बात करते हैं तो उसके अंदर या तो जैविक घटक होते हैं और अजैविक घटक होते हैं। जैविक घटक जितने भी जीवित जीव हैं जैसे कि पौधे और जंतु हैं, ये सब क्या हो जाएंगे? जैव घटक। और अजैव घटक क्या हो जाएंगे? इसके अलावा उसे वायु लेना है, जल लेना है, मिट्टी, चट्टान, ये सब क्या हो जाएगी? उसके अजैव घटक। तो आवास कब बनता है? जैविक और अजैविक घटक से मिलकर क्या बनाता है? आवास बनाता है। जैविक घटक में बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा। जैविक घटक में क्या हो जाएंगे? पौधे और जंतुएं। जितने भी पौधे और जंतुएं हैं वो सब किस में आएंगे? जैविक घटक में। और उसके अलावा चट्टान, मिट्टी, वायु, जल या सूर्य का प्रकाश, उष्मा, ये सब क्या हो जाएंगे? अजैविक घटक। हम जानते हैं कि कुछ पौधों बीजों से उगते हैं। आइए बीज के अंकुरण से नए पौधे के बनने की प्रक्रिया में कुछ अजैविक कारक जो कारक है उनकी भूमिका समझते हैं। अब हम समझे बच्चे, जैविक कारक तो हमें समझ में आया कि पौधे और जंतु है, लेकिन अजैविक कारक क्यों ज़रूरी है उसके बारे में हम समझते हैं। देखो यहाँ पे क्या समझाया गया है, अपने परिवेश में होने वाले परिवर्तनों के साथ सामंजस्य स्थापित करने के लिए कुछ जीवों ने थोड़े समय के लिए परिवर्तन हो सकते हैं। उदाहरण के लिए अगर हम मैदानी क्षेत्र में रहते हैं और अचानक ही ऊंचे पर्वतीय क्षेत्र में चले जाते हैं तो कुछ दिनों तक सांस लेने तथा शारीरिक व्यायाम में असुविधा हो सकती है। पहाड़ पर हमें तीव्र गति से श्वास लेना पड़ता है और कुछ दिनों बाद हमारा शरीर पर्वतीय क्षेत्र के वातावरण के प्रति अपने आप को ढाल लेता है और हमें सांस लेने में कोई परेशानी नहीं होती। अल्प अवधि के लिए एक जीव के शरीर में होने वाले ये छोटे छोटे परिवर्तन पर्यानुकूलन कहलाते हैं। देखो ये भी इंपॉर्टेंट है, कुछ परिवर्तन हजारों वर्षों के लिए अनुकूलन से भिन्न होते हैं। देखो कभी कभी कुछ शरीर में अचानक चेंजेस हो जाते हैं कि आपने एकदम अपना आवाज़ चेंज कर लिया, आप गर्म मरुस्थल वाली जगह में रह रहे हो, आप ठंडे स्थान पर चले गए, तो अचानक आपका शरीर क्या करेगा, एकदम से परिवर्तन करेगा आपके अंदर। जैसे कि अगर आप पर्वत पे रह, आप मतलब पहाड़ मैदानी क्षेत्र में रह रहे हो और ऊंचे पहाड़ पे चले जाते हो तो सांस लेने में दिक्कत होगी, आपको मुश्किल से सांस आएगा, लेकिन धीरे धीरे ये आपकी हैबिट में बन जाएगा। तो ऐसे अल्प अवधि मतलब कुछ समय के लिए अगर एक जीव के शरीर में कुछ परिवर्तन होते हैं तो इन छोटे छोटे परिवर्तनों को पर्यानुकूलन कहते हैं। अब देखते हैं आगे क्रियाकलाप नंबर टू देखते हैं हम कि हमारे लिए जो अजैविक कारक है वो क्यों ज़रूरी है। अध्याय नंबर वन देखते हैं, क्रियाकलाप नंबर फाइव का स्मरण कीजिए। यह क्रियाकलाप मूंग के बीज से अंकुरण निकल आता है, अर्थात वे अंकुरित हो गए थे। हमने पिछले चैप्टर में जो फिफ्थ चैप्टर था उसमें देखा था कि जो जब मूंग के बीजों को रुई में डालकर हमने रखा था गीला करके, तो कुछ समय बाद वो अंकुरित हो गए थे। मूंग के कुछ सूखे बीजों को एकत्रित कीजिए, कुछ बीजों में से एक ढेर को अलग रख दीजिए और शेष को एक दिन के लिए गर्म पानी में भीगने के लिए रख दीजिए। भीगे हुए बीजों को चार हिस्से बांटिए, उनमें से एक हिस्से को तीन चार दिन के लिए पूरी तरह पानी में डुबो कर रख दीजिए। सूखे हुए बीजों को तथा पानी में पूरी तरह से डूबे हुए बीजों को बिल्कुल नहीं हिलाएं। आपको क्या करना है, जो सूखे बीज रखे हैं एक तरफ आपने और एक तरफ पानी में भीगे हुए बीज रखे हैं, उनको आपको बिल्कुल भी नहीं हिलाना है।
भीगे बीजों में से एक भाग को धूप के कमरे में तथा दूसरे भाग को अंधेरे क्षेत्र में रख दें, ताकि जैसे कि अलमारी, जिससे कि धूप न मिले। देखो आपको अलग अलग ग्रुप बनाना है, एक सूखा रखना है, एक को पानी में भिगो देना और जो एक भीगे हुए थे उनमें से एक को अंधेरे में रखना है और एक को अंतिम भाग बहुत ही ठंडे वातावरण में, जैसे कि रेफ्रिजरेटर या उसके चारों ओर बर्फ लगा दीजिए। अलग अलग आपने ग्रुप बना दिया, एक को सूखा रखा है, एक को एकदम पानी में भिगो दिया, एक को अलमारी के अंदर रख दिया और एक के बर्फ़ में आपको बर्फ़ में उसको रख दिया है। इन तीनों भागों को प्रतिदिन जल में नम रखें। अधि के जल को निकाल दें, अगर ज़्यादा जल है तो उसको निकाल दें। कुछ दिनों बाद आप देखेंगे कि सभी पांचों भाग समान रूप से अंकुरित होते हैं। क्या आप प्रकाश से दूर रखे भाग या अत्यधिक ठंडे परिवेश में रखे भाग में अंकुरण की दर में कमी या अंकुरण को नहीं देख पाते हैं? तो क्या आपने पाया कि वायु, जल, प्रकाश तथा ऊष्मा जैसे अजैव घटक सभी प्रकार के जीवों के लिए अत्यंत आवश्यक है? वास्तव में ये अजैव घटक कारक सभी जीवों के लिए महत्वपूर्ण है। देखो जो उनकी दर थी, जो अंकुरित होने की दर थी वो बदल जाती है। जो अंकुरण की दर है अगर उसे अलग अलग कंडीशन में रखा जाता है, उसे अजैविक घटक नहीं दिए जाते, तो उनकी जो दर है वो क्या हो जाती है, परिवर्तित हो जाती है। किसी में जल्दी अंकुरण होगा, किसी में बाद में अंकुरण होगा। हम देखते हैं कि सजीव बहुत ठंडे और बहुत उष्ण परिवेश में भी पाए जाते हैं। ऐसा क्या ऐसा नहीं है? ये सभी जीव विषम परिवेश में जीवित रहने के लिए कुछ विशिष्ट अवस्थाएं व्यवस्था को अपनाते हैं। यहाँ अनुकूलन का काम करता है। देखो क्या कहा गया कि हर एक, चाहे वो ठंडी जगह हो चाहे वो गर्म जगह हो, हर जगह कुछ ना कुछ जीव मिलते हैं और वो जीव क्या करते हैं, अपने मन अंदर चेंजेस कर लेते हैं कि जिससे कि वो ठंडे वातावरण में रह सके, अगर वो गर्म है तो गर्म वातावरण में रह सके। अनुकूल अल्प काल में नहीं होता है। हजारों वर्षों की अवधि में किसी क्षेत्र के अजैव घटकों के परिवर्तन आते हैं। वे जंतु जो इन परिवर्तनों के प्रति अपने आप को नहीं ढाल पाते हैं वो मर जाते हैं। मान लो कि कहीं पे बहुत बर्फ़ गिरने लगी और बहुत लंबे टाइम से बर्फ़ गिर रही है, क्योंकि शुरू में तो कहीं सब नॉर्मल टेम्परेचर था ना, धीरे धीरे क्या हुआ, बहुत ज़्यादा गर्मी होने लगी, बहुत ज़्यादा ठंड होने लगी। तो जिसने अपने आप को उस वातावरण, देखो वातावरण किसी के अकॉर्डिंग चेंज नहीं होगा, खुद को वातावरण के अकॉर्डिंग चेंज करना पड़ता है। तो जो जीव अपने आप को वातावरण के अकॉर्डिंग चेंज कर लेता है वो तो सर्वाइव कर जाता है, लेकिन जो चेंज नहीं कर पाता है वो क्या हो जाता है, मर जाता है। केवल वे ही जीव जीवित रह पाते हैं जो अपने आप को बदलते परिवेश के अनुसार अनुकूलित कर लेते हैं। जंतु विभिन्न अजैव कारकों के लिए के लिए विभिन्न विधियों से अपने आप को अनुकूलित कर लेते हैं। इनका परिणाम भिन्न भिन्न आवासों में विविधता होना है। मतलब हर जीव अपने आप को अनुकूलित कर लेता है जैसा वो रहता है। कुछ आवास इस इनके जैव घटकों एवं इनमें रहने वाले विभिन्न जीवों के अनुकूलन का अध्ययन करते हैं। देखो क्या कहा गया है। अब हम देखते हैं विभिन्न आवासों की यात्रा। मतलब पहले कुछ स्थलीय आवास देखते हैं, जैसे कि मरुस्थल। मरुस्थल किस तरह का आवास है उसे हम समझते हैं। मरुस्थल के अजैव घटक एवं ऊँट के अनुकूलन के विषय में हम पहले ही चर्चा कर चुके हैं। मरुस्थल में जो अजैव घटक है उसके बारे में और ऊँट के बारे में हम चर्चा कर चुके हैं। मरुस्थल में पाए जाने वाले अन्य जंतु एवं पौधों में भी क्या ऐसा ही होता है, इसके लिए क्या अनुकूलनताएं मिलती हैं उसके अंदर, हम उसके बारे में समझेंगे। जैसे कि मरुस्थल में रहने वाले चूहे और सांप के ऊंट की भांति लंबे पैर नहीं होते। अब देखो, अब हम ये नहीं कह सकते कि मरुस्थल में जितने भी जीव रहते हैं उनके लंबे पाँव होंगे, लेकिन जो सांप मिलते हैं, जो चूहे मिलते हैं, उनके इतने लंबे पाँव नहीं होते हैं। दिन की तेज़ गर्मी से बचने के लिए वो भूमि के अंदर गहरे बिलों में रहते हैं। अब देखो उनके अंदर क्या कैपेसिटी है, उनमें क्या अलग चेंज कर दिया, उनको गहरे गड्ढे खोदने की, उनके बिल बनाने की उनकी क्षमता है कि जैसे बहुत तेज़ गर्मी होती है तो वो गहरा बिल बना लेते हैं और वहाँ पे अपने आप को सेफ रखते हैं। रात्रि के समय जब तापमान में कमी होती है तो वे जंतु बाहर निकल आते हैं, बाहर अंदर तो ज़्यादा ठंड होगी ज़मीन के, इसलिए वो बाहर निकल आते हैं। तो अलग अलग जैसे जो जंतु हैं उनमें अलग अलग क्या बना दी गई है, विशेषताएं बना दी गई है जिससे कि वो वहाँ पर रह सके। मरुस्थल में उगने वाले कुछ सामान्य पौधों के चित्र 9.5 में दिखाए गए हैं। यह पौधे मरुस्थल के प्रति किस प्रकार अनुकूलित हैं, जैसे कि कैक्टस दिखाया गया, नागफनी दिखाई, कैक्टस, नागफनी, इस तरह के पौधे यहाँ पर दिखाए गए हैं। तो अब हम करते हैं क्रियाकलाप नंबर थ्री। गमले में लगा एक कैक्टस और पत्तियों वाला एक पौधा कक्षा में लाइए। दोनों पौधों के कुछ भाग को पॉलीथीन की थैली में ढक कर रख दीजिए और उसी प्रकार बांधिए जिस प्रकार कक्षा अध्याय सात में आपने क्रियाकलाप नंबर चार में अपने पौधों को वाष्पोत्सर्जन का अध्ययन करने के लिए बांधा था। हमने पिछले चैप्टर में समझा था कि वाष्पोत्सर्जन क्या है। एक पौधे को जब पॉलीथीन से बांध दिया था और धूप में रख दिया था तो पत्तियां क्या करती है, पौधे को पौधे से पानी का क्या करती है, पानी निकलता है। तो इस प्रोसेस को हमने क्या कहा था, वाष्पोत्सर्जन। तो ये ये पिछली जो चैप्टर था उसमें हमने समझा था। गमले के लगे पौधे को धूप में रख दीजिए। आपको क्या करना है, कैक्टस का पौधा लेना है और उसको धूप में रख देना है, ठीक है। अब देखते हैं, और एक सिंपल पौधा लेना है, उसको धूप में रख देना है। जैसे कि पिछली प्रोसेस में वाष्पोत्सर्जन हुआ था, तो इसमें हम देखते हैं क्या होता है। आप क्या देखते हैं, क्या आप दोनों पॉलीथीन की थैलियों में एकत्रित जल की मात्रा में कोई अंतर होता है कि एक तरफ आपने कैक्टस को बांध दिया, एक तरफ आपने दूसरे पौधे को, हरे पौधे को बांध दिया है। तो अब देखते हैं कि दोनों में वाष्पोत्सर्जन की जो दर थी वो सेम है। मरुस्थलीय पौधों में वाष्पोत्सर्जन द्वारा जल की बहुत कम मात्रा में निष्कासित होता है। मतलब कि जो भी मरुस्थलीय पौधे हैं, क्यों? क्योंकि देखो जैसे कि अभी ऊंट में क्या था कि बात जो बाथरूम भी कम कर रहा था, वो उसमें पसीना भी कम आ रहा था, क्यों? शरीर से पानी को कम लॉस करना है। इसी तरह जो कैक्टस है वो भी क्या करता है, अपने में से पानी को कम जाएगा, वाष्पोत्सर्जन जो होगा वो कम होगा। तो मरुस्थलीय पौधे वाष्पोत्सर्जन द्वारा जल की बहुत कम मात्रा को निष्कासित करते हैं। मरुस्थलीय पौधों में पत्तियां या तो अनुपस्थित, ये देखो बहुत इंपॉर्टेंट है, मरुस्थलीय पौधों में पत्तियां या तो अनुपस्थित होती है या बहुत ही सूक्ष्म होती है, बहुत छोटी होती हैं। कुछ पौधों में तो पत्तियां कांटों के रूप में परिवर्तित हो जाती है। जैसे कि देखो कैक्टस देखते हैं, उसमें क्या होता है, जो पत्तियां होती है वो कांटों के रूप में परिवर्तित हो जाती है और जो हरा रंग का आपको दिखाई देता है वो एक्चुअली में उसका तना होता है। इसमें पत्तियों में होने वाले वाष्पोत्सर्जन में जल की खास में कमी हो जाती है। अब देखो पत्तियां ही नहीं होंगी तो वाष्पोत्सर्जन तो होगा ही नहीं, मतलब जल का लॉस तो होगा ही नहीं। जब जल पानी से जल जो है वो बाहर नहीं निकलेगा पत्ती से तो वाष्पोत्सर्जन नहीं होगा, जिससे कि पानी को कमी को रोका जा सकता है। अगर अब यहाँ पे एक क्वेश्चन देखते हैं कि अगर वाष्पोत पत्तियाँ ही नहीं होंगी तो भोजन कौन बनाएगा। हमने चैप्टर देखा था ना कि पत्तियाँ क्या बनाती है, खाना बनाती है। क्यों? इसमें तना क्या हो जाता है, हरा हो जाता है, उसके अंदर क्लोरोफिल आ जाता है और तना ही क्या करता है, खाना बना देता है। नागफनी जैसे कि जिन पत्तियों की संरचना आप देखते हैं वह वास्तव में इसका तना होता है। जैसे इस तरह की आपको संरचनाएं दिखाई देती है ना, वो क्या होता है, इसका हरा तना होता है।
इन पौधों में प्रकाश संश्लेषण सामान्यतः तने से होता है। देखो अभी ये समझाया मैंने, प्रकाश संश्लेषण का मतलब है कि खाना बनाते हैं, जो पौधे अपना खाना बनाते हैं वो प्रोसेस कौन करता है, तना करता है। तना एक मोटी मोम परत से ढका होता है जिससे पौधों का जल संरक्षण में सहायता मिलती है। मतलब जैसे कि ये तना है तो इस पर क्या होगी, कवरिंग होगी मोटी, जो क्या करेगा, पानी के लॉस को रोकेगा। अधिकतर मरुस्थलीय पौधों में की जड़ें जल अवशोषण के लिए मिट्टी में बहुत गहराई में चली जाती है। अब ये इसकी जो जड़ें हैं ना, ये क्या होंगी, बहुत ही गहराई में चली जाती है, जो मिट्टी की गहराई का पानी है ना उसको अवशोषित कर सके। तो अभी हमने सारे देखे, ये कैसे थे, मरुस्थलीय पौधे, मरुस्थलीय कैक्टस, नागफनी, ये तरह के पौधे देखे। अब हम देखते हैं पर्वतीय क्षेत्रों में जैसे पौधे हैं वो उनमें क्या उनका अनुकूलन होता है। ये आवास जो क्षेत्र है सामान्यतः बहुत ठंडे होते हैं, इनमें तेज़ हवा चलती है। कुछ क्षेत्रों में शीतकाल में हिमपात भी होता है, मतलब बर्फ़ भी गिरती है, कुछ जगह तो ऐसे होता है। पर्वतीय क्षेत्रों में पौधे और जंतुओं की अनेक प्रजातियां पाई जाती हैं। इनको 9.6 में दिखाया गया, जैसे कि वृक्ष, देखो इस तरह के वृक्ष होते हैं, इसके ऊपर ध्यान से देखो ना, अभी क्यों होते हैं समझाएंगे हम आपको ना। देखो अगर बर्फ गिरेगी या कुछ ठंडा होगा तो वो क्या होगा, यहाँ से वापस नीचे आ जाएगी, पौधों पर रुकेगी नहीं ना। अभी इसको अच्छे से समझते हैं कि पर्वतीय क्षेत्रों में किस तरह का आवास मिलता है। पर्वतीय क्षेत्र में रहते हैं, यदि आप पर्वतीय क्षेत्र में रहते हैं या वहाँ घूमने गए हैं तो आपने अनेक वृक्ष वहाँ देखे होंगे, परंतु क्या ऐसे वृक्षों को अन्य वृक्षों में भी देखा जा सकता है? ये वृक्ष अपने आवास में विद्यमान परिस्थितियों में रहने वाले किस प्रकार अनुकूलित होते हैं। अब देखो पर्वतीय क्षेत्रों में किस प्रकार का अनुकूलन होता है। सामान्यतः ये शंकुआकार होते हैं, पौधों की बातें हो रही है, जो पेड़ है वो क्या होते हैं, शंकुआकार होते हैं, इस तरह से होते हैं। इनकी शाखाएं तिरछी होती है। इनमें से कुछ वृक्षों की पत्तियां सुई के आकार की होती है। इससे वर्षा का जल तथा हिम सरलता से नीचे की ओर खिसक जाता है। मतलब इनकी आकृति क्या होती है, इस तरह से होती है कि जो वर्षा का जल आया है या जो ठंड आई है, जो बर्फ आई है, वो यहाँ पे रुके ना, वो सीधे के सीधे कहाँ ज़मीन पर गिर जाए। अगर इस तरह का देखो इस तरह का होगा तो यहाँ पे रुक जाएगी ना। तो इनकी शेप कैसी होती है, शंकुआकार होते हैं, जिससे कि बर्फ है जो इस पर रुके ना। इन वृक्षों में भिन्न आकृतियों या आकार वाले भी वृक्ष मिल सकते हैं। पर्वत पर जीवित रहने के लिए इनमें कुछ अन्य प्रकार का अनुकूलन हो सकता है। देखो अलग अलग जीव का अलग अलग अनुकूलन हो सकता है। पर्वतीय क्षेत्रों में पाए जाने वाले जंतुओं भी वहाँ की परिस्थितियों के अनुकूलित होते हैं। देखो जो जीव है वो भी, जंतु है वो भी क्या हो गया, उनमें भी अनुकूलन मिलेगा। उनकी त्वचा मोटी तथा फर से ढकी होती है। देखो उनकी त्वचा जो होती है वो मोटी होती है कि जो ठंड है वो उनके शरीर के अंदर तक पहुंचे ही ना। उदाहरण उदाहरणतः शरीर को गर्म रखने के लिए याक अपने शरीर पर लंबे बालों से ढका होता है। लाक याक जो है उसके शरीर पर बहुत लंबे बाल होते हैं, जो क्या करता है उसको ठंड से बचाता है। पहाड़ी तेंदुए के शरीर पर फर होती है, मोटी फर होती है, जो क्या करती है, देखो एक थर फर क्या करेगी, एक स्वेटर का काम करेगी जो सीधी ठंड को अंदर जाने से रोक देती है। यह बर्फ चल, पर चलते समय अपने पैरों को ठंड से बचाता है। पहाड़ी बकरी के मजबूत खुर उसे ढालदार चट्टानों पर दौड़ने के लिए अनुकूलित बनाते हैं। देखो अलग अलग अनुकूलन है, ये समझने की ज़रूरत है आपको। जैसे जैसे हम पर्वतीय क्षेत्रों में ऊपर चढ़ते हैं परिवेश का स्वरूप बदलता जाता है और इसमें विभिन्न ऊंचाइयों पर जाने पर जीवों के अनुकूलन में भी विविधताएं दिखाई देती है। अब हम देखते हैं घास स्थल, जो घास स्थल है वहाँ पे किस तरह का अनुकूलन मिलता है। जैसे कि शेर, शेर वन में अथवा घास स्थल में रहता है।
तथा एक ऐसा शक्तिशाली जंतु है जो हिरण जैसे जंतुओं को शिकार के रूप में खाकर मार देता है। यह मटमैले रंग का होता है। एक शेर तथा हिरण का चित्र देखिए। आपको शेर और हिरण आपने ज़रूर देखा होगा। इन दोनों जंतुओं की आंख उनके चेहरे पर विशेष प्रकार स्थित होती है कि वे चेहरे के सामने तथा पार्श्व में, वो क्या कहा जा रहा है, तो उनकी वो क्या कह रहे हैं, देखो यहाँ पे कि उनके चेहरे की जो आंख है उनकी कैसे स्थित होती है। शेर के अगले पैर के नखर लंबे होते हैं जिससे कि वो पादा उंगलियों के अंदर खींच कर छिपा सकें। क्या वे शरीर की संरचना उनके जीवन यापन में सहायता करती है? देखो बिल्कुल सहायता करती है। उनकी जो आंखें एकदम सीधी ना होके क्या करती है, वो साइड का भी देख पाती है। उनकी आंखें कहाँ होती है, यहाँ पर होती है, जिससे कि क्या वो सामने का तो देख ही रही है लेकिन यहाँ का भी देख पाती है। अगर कोई जीव उनके शरीर उनके आसपास है तो जिससे उनका शिकार कर सके। उनके उनके भागने की स्पीड इतनी तेज होती है, उनका कलर ऐसा होता है कि वो छुप जाए, जब जैसे ही कोई शिकार आए उसके पकड़ कर खा जाए। देखो उनका मटमैला रंग शरीर के दौरान, शिकार के दौरान उनके घास में सूखे मैदानों में छिपने में सहायता करता है। और देखो और क्या कहा गया है, ये देखो यहाँ पे डायग्राम दिखाया गया है शेर के और हिरण के शिकार का पता नहीं, जिससे कि शिकार को पता ही नहीं चलता कि यहाँ कोई शिकारी है। चेहरे के सामने की आंखें उनको वन से दूर तक शिकार खोजने में सहायता करती है। अब दूसरा जंतु हम हिरण देखते हैं। अभी हमने शेर के बारे में देखा, अब हिरण देखते हैं जो वन तथा घास स्थल में मिलता है। पौधों के कठोर तनों को चबाने के लिए इनके पास मजबूत दांत होते हैं। हिरण को अपने शिकारी की उपस्थिति की जानकारी आवश्यक है ताकि उनका शरीर जो शिकार न बन सके वहां से भाग जाए। इनके पास लंबे कान होते हैं। जो हिरण होते हैं उनके पास में लंबे एकदम मतलब कान होते हैं जो दूर की आवाज़ को भी एकदम हल्की सी आवाज़ को बहुत जल्दी से पहचान लेते हैं। और जब शिकार जो हिरण है उसे मतलब लगता है कि यहाँ कोई शिकारी हो सकता है तो वो स्पीड से भाग सके। शिकारी की गतिविधियों की जानकारी देता है। इसके सिर के पार्श्व में दोनों स्थित दोनों स्थित आंखें प्रत्येक दिशा में देखकर खतरा महसूस कर सकती है। मतलब उसे पता चल जाता है कि यहाँ पे इनकी आंखें इनको बता देते हैं कि आजू बाजू में कोई खतरा है तो वो उनको महसूस कर सकते हैं। उसके बाद है देखो हिरण की तेज गति उसे शिकार से बचाती है। और शेर, हिरण व अन्य जंतुओं के पौधों में तथा बहुत सी विशेष संरचनाएं होती है जो उनके आवास में रहने योग्य बनाते हैं। मतलब यहाँ पे ये बात समझो कि हर जीव अपने आवास में रहने के लिए विशिष्ट योग्यताएं होती है उसके अंदर, जिससे कि वो अपने आवास में सुरक्षित और अच्छे तरीके से रह सके। अब हम देखते हैं जलीय आवास, जैसे कि समुद्र। समुद्र में रहने वाले जैसे कि मछली में अनुकूलन के विषय में हम चर्चा कर चुके हैं, हम इसको पढ़ चुके हैं। बहुत दूसरे समुद्र जंतुओं का भी शरीर धारा रेखीय होता है, मतलब पानी में पाए जाने वाले लगभग जीवों का शरीर कैसा होता है, धारा रेखीय होता है। धारा रेखीय मतलब इस तरह का होता है जिसमें से वह जल की सुगमता से चल सके। स्क्विड व ऑक्टोपस जैसे कुछ समुद्री जंतुओं का शरीर आमतौर पर धारा रेखी नहीं होता। ऑक्टोपस सबने पता है ना, ऑक्टोपस और जैसे कि स्क्विड का शरीर जो है वो कैसा नहीं होता, धारा रेखी नहीं होता। वे समुद्र की गहराई में तलछटी में रहते तलहटी में रहते हैं तथा अपनी ओर आने वाले शिकार को पकड़ते हैं। जब वे जल में चलते हैं तो अपने शरीर को धारा रेखी बना लेते हैं। देखो जब वो ज़मीन पर होते हैं तब तो वो इस तरह से होते हैं, लेकिन जब वो पानी में चल रहे हैं तब वो क्या करेंगे, अपने शरीर को इसी तरह से धारा रेखी बना लेते हैं। ठीक है, जल में श्वास लेने के लिए इनमें भी गिल होते हैं। देखो हमने पढ़ा था जल में सांस किसकी सहायता से लिया जाता है, गिल की सहायता से लिया जाता है। डॉल्फिन तथा व्हेल जैसे कुछ जंतुओं में गिल होते हैं। ये सिर पर स्थित नासा द्वार तथा अथवा वात छिद्रों द्वारा सांस लेते हैं।
ये क्या करते हैं, डॉल्फिन और व्हेल मछलियों के पास गिल नहीं होते। अब देखो अभी तक हमने पढ़ा जितनी भी मछलियां हैं उनमें क्या होते हैं, गिल्स होते हैं, लेकिन डॉल्फिन और व्हेल के पास गिल नहीं होते। ये सिर पर स्थित नासा द्वार, इनके पास क्या होता है, इनके सिर पर नासा द्वार, नाक का जो छिद्र होता है ना उसे नासा द्वार कहते हैं, तथा वात छिद्रों द्वारा श्वास लेते हैं। ये जल में लंबे समय तक बिना श्वास के लिए रह सकते हैं, मतलब ऐसा ऐसे डुबकी लगाते देखा होगा ना आपने, इस तरह से डुबकी लगाते हैं, जब बाहर आते हैं तो सांस लेते हैं फिर वापस पानी में चले जाते हैं, फिर लंबे समय तक पानी में रहते हैं, फिर डुबकी लगा लेते हैं। वे समय समय पर समुद्री सतह पर आकर श्वसन छिद्रों द्वारा जल से बाहर निकलते हैं तथा श्वास द्वारा स्वच्छ वायु को अंदर भर लेते हैं। मतलब जैसे वो ऊपर आएंगे तो सांस ले लेंगे, हवा अंदर अपने ले लेंगे, उसके बाद वो पानी में चले जाएंगे, फिर वो आएंगे फिर पानी में हवा ले लेंगे। क्या आपने कभी दूरदर्शन तथा समुद्री जीवन के चलचित्र में डॉल्फिन को रोचक क्रिया को करते हुए देखा है? आपने ज़रूर देखा होगा, इस तरह से करते हैं ना बेटा। अब हम देखते हैं तालाब तथा झील। तालाब और झील में किस तरह का जीवन होता है। क्या आपने तालाब, झील, नदियों, नालों में पौधों को उगे देखा है? यदि संभव हो कि समीपवर्ती किसी तालाब में भ्रमण करने जाइए, वहां देखने के लिए कुछ पौधों को बाहर निकालें। इन पौधों के पत्तियों, तनों और जड़ें किस प्रकार की है, ये उन पर ध्यान दीजिए। देखो इस तरह से होते हैं, ये देखो, ये देखो यहाँ पे दिया गया अलग अलग पौधे ना, तो इनको हम समझते हैं। कुछ जलीय पौधे जल की सतह पर प्लवन करते हैं। अभी हम समझते हैं प्लवन मतलब तैरते हैं। इनमें से कुछ पौधों की जड़ें जलाशय की तलहटी की मिट्टी पर स्थित रहती है। स्थलीय पौधों में जड़ मिट्टी से जल एवं खनिज पोषकों को अवशोषण में महत्वपूर्ण कार्य करते हैं। मतलब कि जैसे कि यहाँ पे देखो ये है, ये मान लो कोई पौधा है, इसकी जड़ें क्या होंगी, यहाँ पर होंगी, ठीक है। अब ये जड़ें क्या करेंगी, यहाँ से मिट्टी जो उसकी तलहटी पर जो मिट्टी है उसके अंदर जितने भी पोषक तत्व हैं वो उन सबको अब्जॉर्ब करके पौधों तक पहुँचा देंगे और ये पानी के अंदर ऊपर तैरते रहेंगे। परंतु कुछ पौधों की जड़ें आकार में बहुत छोटी होती है और इनका मुख्य कार्य पौधों की तलहटी में जमाए रखना होता है। और कुछ का कार्य क्या होता है कि जो पौधों की जड़ें छोटी हैं, जिनकी पौधे जड़ें आकार में थोड़ी छोटी है, उनका काम क्या है, पौधों को तलहटी में जमाए रखना। कुछ तो अवशोषण कर लेती है, अवशोषण खनिज लवणों का या पानी का अलग चीज़ों का अवशोषण कर लेती है, और कुछ क्या करती है, सिर्फ उसको जमाए रखने का काम करती है। देखो यहाँ पे दोनों ही पौधे दिखाए गए हैं। देखो ये क्या कर रही है, देखो यहाँ पे देखो ये अच्छी तरह इनको जमा के रखे, ये मिट्टी अंदर ही उगे हुए हैं। ये क्या है, बस ये मिट्टी में इनका हैवी जड़ें हैं जो क्या करें, मिट्टी में जो पानी में पौधों को बनाए रखती हैं। अब आगे देखते हैं, इन पौधों का तना लंबा तथा खोखला होता है, हल्का होता है। हम जलीय पौधों के बारे में पढ़ रहे हैं कि इन पौधों का जो तना है वो हल्का, खोखला तथा लंबा होता है तथा तना जल की सतह पर वृद्धि करता है। जैसे कि ये देखो तना क्या करेगा, जल की सतह पर, एक सेकेंड, तना क्या, जैसे ये पानी है ना तो तना जो है वो यहाँ पर वृद्धि करेगा इस तरफ, ऐसे इस तरह, ठीक है। जबकि पत्तियां व फूल जल की सतह पर प्लवन करते हैं, ये यहाँ पर वृद्धि करेगा इस तरह से, और ये यहाँ पे क्या करेंगे, पत्तियां यहाँ पर क्या करेंगी, प्लवन करेंगी। प्लवन मतलब तैरती रहेंगी। कुछ जलीय पौधों में जल में पूर्ण रूप से डूबे रहते हैं। अभी देखो जलीय पौधे भी अलग अलग हैं, कुछ तो क्या करेंगे पूरी तरह से डूबे रहते हैं, कुछ का आधा भाग ऊपर और आधा भाग नीचे हो सकता है। तो कुछ ऐसे पौधे हैं जो जल में पूर्ण रूप से डूबे रहते हैं। ऐसे पौधों में सभी भाग जल में वृद्धि करते हैं। जो अंदर है तो पूरी तरह से ही जल में वृद्धि करेगा ना, तो कुछ पौधों में पूरा भाग जल में डूबा रहता है और वृद्धि करता है। इनमें से कुछ पौधों की पत्तियां संकरी व पतली रिबन के जैसी होती है। अब इनमें क्या होता है, कुछ पत्तियां जो है पौधों की वो पत्तियां लंबी और संकरी होती है, इस तरह से कभी कभी ऊपर भी आ जाती हैं और फिर वो वापस नीचे भी आ जाती हैं।
यह बहते जल में सरलता से मुड़ जाती हैं। कुछ अन्य जलमग्न पौधों की पत्तियां बहुत अधिक विभाजित होती है, जिससे कि जल इनके बीच में रहता है और पत्ती को कोई क्षति नहीं पहुंचाता है। देखो अलग अलग तरीके के पौधे हैं बेटा, यहाँ पे आपको बस यही समझना है। उसके बाद अब देखो हमने हमने पौधों के बारे में पढ़ा। देखो ये देखो कुछ तो पूरी तरह से जल के अंदर है, कुछ क्या है एकदम कुछ भाग ऊपर है, कुछ भाग नीचे है, कुछ देखो यहाँ से लेके लंबे हैं, फूल इनके बाहर निकले हुए हैं, इनकी देखो पत्तियाँ बाहर निकली हुई है ना। अब हम पढ़ते हैं जीवों के बारे में। मेंढक। मेंढक आमतौर पर तालाब में पाया जाने वाला एक जंतु है। यह तालाब के जल और स्थल दोनों पर ही रह सकता है। इसके पश्चपाद लंबे तथा मजबूत होते हैं। जो पिछले वाले पैर होते हैं वो लंबे और मजबूत होते हैं, जो जंपिंग में इसको सहायता करते हैं, जो छलांग लगाने तथा शिकार पकड़ने के लिए इसमें क्या करते हैं, हेल्प करते हैं। इसके पश्चपाद में जाल युक्त पादी पादंगुलियाँ होती है जो उन्हें तैरने में सहायता करते हैं। देखो मछली जो मेंढक है वो पानी में भी रहता है ना, तो जो ये जो इसको तैरने में मतलब इस तरह से होती है इसकी, इस तरह से जो क्या करते हैं, एक तो तैरने में सहायता करती है और मतलब जंपिंग में भी हेल्प करते हैं। इनमें से कुछ जंतु और पौधों की चर्चा की है, जबकि विभिन्न आवास में रहने वाले जीवों की संख्या बहुत अधिक है। मतलब हम सिर्फ कुछ की एग्जाम्पल के तौर पर समझ सकते हैं, हम हमारे लिए सबको समझना मतलब पॉसिबल ही नहीं है, ठीक है। तो आज की वीडियो में बेटा हम इतना ही करते हैं। नेक्स्ट ये है पार्ट वन, अब हम करेंगे पार्ट टू, जिसमें हम क्या सभी सजीवों को भोजन की आवश्यकता है, यहाँ से हम पार्ट टू स्टार्ट करेंगे। तो आप उसे भी ज़रूर समझिएगा और इस चैप्टर को आप अच्छे से समझिएगा। उसमें एनसीईआरटी के क्वेश्चन आंसर भी होंगे, आगे के जो क्वेश्चंस दिए गए उनको भी समझाया जाएगा। तो प्लीज़ मेरे चैनल के साथ बने रहिए, मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you students.